और अगर बात करें वहां पे कौन-कौन से एयरलाइंस अभी अपना जो ऑपरेशन है वो स्टार्ट करने जा रही है, अभी तक ऐसा। So hello guys, welcome back to the channel, myself Rajeev Ranjan and you are watching The Aviation Mind. Yes guys, you are watching The Aviation Mind. After a very long time I am uploading video on this channel. So जब मैं स्टार्ट कर ही रहा हूं तो आज एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाला हूं, क्योंकि आप सभी को पता है कि Ayodhya में 22 जनवरी 2024 को जो राम जन्मभूमि बन रहा है उसका इनॉग्रेशन है, यानी कि उद्घाटन है हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। जी हाँ, और ये जो वीडियो है ये टोटली एविएशन अपडेट के ऊपर ही है। आप सोचोगे कैसे, अगर नहीं पता तो जान लें कि Ayodhya में इंटरनेशनल airport बन के रेडी हो चुका है। जी हाँ गाइज, 2023 में प्राइम मिनिस्टर के द्वारा इसका इनॉग्रेशन किया गया। मैं इसके बारे में डीप में बताऊंगा, बट उससे पहले थोड़ा सा मैं अपना जो विचार है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो कर लेता हूं, ठीक है। तो क्योंकि बहुत सारे पब्लिक ऑल ओवर इंडिया से लोग वहां पे आ रहे हैं, I am sure आप भी Ayodhya आना चाहते होगे, है ना, 22 जनवरी को इनॉग्रेशन सेरेमनी में। तो बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनके पास टाइम नहीं होगा, जिनके पास सिर्फ एक दिन का टाइम होगा, दो दिन का टाइम होगा, जिनके पास टाइम ही टाइम होगा, जिनके पास टाइम होगा उनके लिए तो ट्रेन प्रेफरेबल है, जिनके पास टाइम नहीं होगा उनको तो फ्लाइट का सहारा लेना ही पड़ेगा। और इसीलिए Ayodhya में इंटरनेशनल airport को तैयार किया गया है, because जो हमारा Ram Mandir बन रहा है वो सिर्फ एक मंदिर ही नहीं, वो भव्य मंदिर बन रहा है वहां पे, है ना। वहां पे ये टारगेट है उत्तर प्रदेश सरकार का, यूपी गवर्नमेंट का, कि ऑल ओवर वर्ल्ड से वहां पे टूरिज्म को प्रमोट किया जाए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए Ayodhya का जो इंटरनेशनल airport है उसको भव्य बनाने का कोशिश किया गया और भव्य बनाया भी गया है। आप यहाँ पे पिक्चर देख सकते हो स्क्रीन पे, ठीक है। सो अब मैं डिस्कस करता हूं कि Ayodhya airport जो है इसका कब काम शुरू हुआ, कब इनॉग्रेशन हुआ, और जो इसका सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज है कि Ayodhya का इंटरनेशनल airport स्टार्ट कब से होगा। जो डोमेस्टिक, पहले तो डोमेस्टिक ही स्टार्ट होगा, जो इसका डोमेस्टिक ऑपरेशन स्टार्ट कब होगा, जैसे इंडिगो, स्पाइस जेट, कौन-कौन से एयरलाइंस वहां पे ऑपरेट करने वाले हैं। देखो, सबसे मेन चीज कि आप सभी को पता होगा कि जैसे मुंबई है तो मुंबई इंटरनेशनल airport, लेकिन उसका मुंबई इंटरनेशनल airport ओरिजिनली नाम नहीं है, उसका नाम है छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल airport. तो वैसे ही Ayodhya इंटरनेशनल airport का जो ओरिजिनल नाम है वो है महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल airport. और I am very sure आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा, अगर नहीं पता है तो आप जान लें कि जो Ayodhya इंटरनेशनल airport है और जो Ayodhya है वो यूपी में स्थित है, यानी कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। और आपने एएआई यानी कि airport अथॉरिटी ऑफ इंडिया का नाम तो सुना ही होगा, जो कि एयरपोर्ट्स को रेगुलेट करता है, एयरपोर्ट्स को चलाता है, जितने भी ग्राउंड इक्विपमेंट्स होते हैं, जो भी airport ऑन ग्राउंड जो भी फैसिलिटीज दिए जाते हैं, हैंगर्स प्रोवाइड किए जाते हैं, ऑफिसेज दिए जाते हैं, वो सारा जो है वो Ayodhya में ए ए आई यानी कि airport अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अंडर ही रेगुलेट करेगी। और सबसे हैरानी की बात यह है कि Ayodhya इंटरनेशनल airport का जो स्टार्टिंग है, जो कंस्ट्रक्शन है, वो अगस्त 2022 से स्टार्ट हुआ था। और आप अभी गेस कर सकते हो, अभी आप देख सकते हो कि कितना फास्ट वहां पे काम हुआ है। और वैसे ही अगर आप Ayodhya ram mandir के बारे में अगर देख रहे हो तो बहुत फास्ट काम चल रहा है। वैसे ही Ayodhya का जो रेलवे स्टेशन है उस वहां पे लग नहीं रहा है कि ऐसा रेलवे स्टेशन है, बहुत सारे वीडियोस में देखने को मिल रहा है। तो काफी भव्य बनाने की वहां पे तैयारी चल रही है Ayodhya को। और जब ये Ayodhya इंटरनेशनल airport बनके रेडी हुआ तो हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा थर्टीथ दिसंबर 2023 को इसका इनॉग्रेशन किया गया, यानी कि उद्घाटन किया गया। और सबसे जरूरी चीज जो काम का है, जो विजिटर्स वहां पे होंगे, जो ट्रैवलर्स होंगे, उनके काम का है, जो Ayodhya इंटरनेशनल airport है वो 10 जनवरी 2024 से वहां पे ऑपरेशन को स्टार्ट किया जा रहा है। तो जिन्होंने भी अभी तक सोचा होगा कि वहां पे जाना है या सोच रहा होगा कि वहां पे जाना है, तो फटाफट से टिकट आप बुक करो Ayodhya जाने के लिए, ताकि 22 जनवरी 2023 को आप ram mandir, राम जन्मभूमि का जो है आप उद्घाटन और यूं कहें कि इनॉग्रेशन में आप शामिल हो सकें। और अगर बात करें वहां पे कौन-कौन से एयरलाइंस अभी अपना जो ऑपरेशन है वो स्टार्ट करने जा रही है। सो गाइस, एक आर्टिकल के हिसाब से IndiGo and Air India Express have both announced multiple destinations out of the new Ayodhya airport. IndiGo will operate scheduled Ayodhya Delhi and Ayodhya Ahmedabad flight from January 6 and 11, यानी कि सिक्स्थ जैन से और इलेवन जैन से एयर इंडिया और इंडिगो वहां पे अपना ऑपरेशन है वो स्टार्ट करने वाली है। ये IndiGo and Air India Express ने क्लियर कर दिया है। अदर एयरलाइंस का अभी तक कुछ ऐसा रिसोर्सेज नहीं मिला है, अभी तक ऐसा कुछ न्यूज़ नहीं मिला है। जैसे कुछ न्यूज़ मिलता है, कुछ ऐसा समझ में आता है कि वहां पे ऑपरेशन स्टार्ट होने वाली है, कुछ इसके रिगार्डिंग मैं जरूर वीडियो बनाऊंगा ताकि आपको हेल्प हो सके। सो, यही था हमारा आज का कंटेंट, यही था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूं कि बहुत दिनों बाद आज का कंटेंट पसंद आया हो। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे अगर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है, because इस चैनल पे एविएशन से रिलेटेड, एमी से रिलेटेड, पायलट से related, job vacancies and salary से रिलेटेड रेगुलर वीडियोस अपलोड करता हूं। बट फिलहाल अभी 2-3 महीने से रेगुलर वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रहा हूं, बट अभी रेगुलर वीडियोस अपलोड होगा। सो अगर आप एविएशन में इंटरेस्ट रखते हो, अगर आप एमी में इंटरेस्ट रखते हो, अगर आप पायलटिंग में इंटरेस्ट रखते हो, तो आपके लिए ये चैनल, ये वीडियो काम का है। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर आपको कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो एविएशन से रिलेटेड, एमी से रिलेटेड, या कोई भी अदर सेक्टर से रिलेटेड, तो आप मुझे सीधे Instagram पे डीएम कर सकते हो। Instagram का आईडी है, यहाँ पर Instagram का लिंक है, डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाकर मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो एंड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी जो आप पूछ सकते हो।
चलिए मिलते हैं किसी नए एक्साइटिंग वीडियो में। Till then do whatever you want to do, do double, but please don't trouble anybody. See you, जय हिंद।